Friends good morning to all of you अभी हम डिवीजन सीख रहे हैं टू स्टेप डिवीजन इसमें अभी हमने सबसे पहले एक चीज़ ध्यान में रखना है कि जब हम टेंस की डिजिट को डिवाइड करते हैं डिवाइज़र से तो जो रिमाइंडर आना चाहिए वो रिमाइंडर स्मॉलेस्ट होना चाहिए, छोटे से छोटा होना चाहिए। पहले भी आपने ये डिवीजन किया हुआ है जिसमें कि रिमाइंडर जो है वो छोटे से छोटा आता है। अभी ये अगर हम 72 has to be divided by 3 तो 72 को 3 से कैसे डिवाइड करेंगे? पहले हम टेंस की डिजिट को डिवाइड करेंगे 7 को। तो 7 को डिवाइड करने के लिए हम थ्री वन सा थ्री करेंगे यहाँ पर। नो थ्री वन सा थ्री नहीं करेंगे। हम करेंगे थ्री टू ज़ार सिक्स because जो यहाँ पर रिमाइंडर आना है वो छोटे से छोटा होना चाहिए। पहले हमने कोशिश करना है, अगर रिमाइंडर ज़ीरो आता है, नहीं तो रिमाइंडर वन आता है, नहीं तो रिमाइंडर टू आता है तो जो छोटे से छोटा रिमाइंडर आता है वो हमने देखना है। तो ये वन आ गया then bring the two down twelve three four are twelve and the remainder is zero so ये वीडियो आपको मैं बनाकर भेज रहा हूँ। इसका सिर्फ मतलब ये है कि जो टेंस की डिजिट के नीचे रिमाइंडर आ रहा है वो छोटे से छोटा रिमाइंडर होना चाहिए। Now we will do this 96 divided by 4 इसको कैसे करेंगे हम? फोर वन सर फोर करेंगे, रिमाइंडर कितना आ जाएगा? Five. No, this is not correct. So what we will do is, हम क्या करेंगे, हम फोर टू ज़ार एट करेंगे। ठीक है, समझ में आ रहा है सबको? फोर टू ज़ार एट करेंगे तो रिमाइंडर कितना आएगा? वन आएगा। Then we will bring this six down, four four are sixteen and the remainder is zero. तो जो टेंस की डिजिट का जो रिमाइंडर आ रहा है वो छोटे से छोटा आना चाहिए, जीरो वन टू वैसे। One more sum, 92 divided by two. अभी यहाँ पर हम क्या करेंगे, टू वन सा टू करेंगे, टू टू सा फोर करेंगे, टू थ्री सा सिक्स करेंगे या टू फोर सा एट करेंगे। हम करेंगे two four are eight, nine minus eight one. ठीक है, अगेन मैंने क्या किया, रिमाइंडर छोटे से छोटा लेकर आया हूँ। So two four are eight, one यहाँ पर आ गया, ट्वेल्व यहाँ पर आ जाएगा, two six are twelve minus zero zero. So हमने क्या किया है, अगेन चीज आपने यही नोट करना है कि टेंस की डिजिट का जो रिमाइंडर आ रहा है वो ज़ीरो आना चाहिए, वन आना चाहिए, टू आना चाहिए, लेकिन छोटे से छोटा आना चाहिए। ठीक है, बेस्ट ऑफ लक।